आज हम आपको ले चलते हैं वैंकूवर के दो गुरुद्वारा साहब के दर्शनों के लिए। यह है 1890 स्केना स्ट्रीट वैंकूवर BC Canada स्थित अकाली सिंह सिख गुरुद्वारा साहब और 8000 Rose Street Vancouver British Columbia Canada स्थित खालसा दीवान सोसाइटी गुरुद्वारा साहब। यह कहना है तरनजीत कौर का। इससे पहले भी हम कनाडा की कई जगह के बारे में आपको जानकारी दे चुके हैं। जिन्होंने यह वीडियोज़ नहीं देखी वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक्स पर जाकर इन वीडियोज़ को दोबारा देख सकते हैं। तरनजीत कौर ने आगे बताया कि यह दोनों ही गुरुद्वारा साहिब बहुत ही शांत जगहों पर बने हुए हैं और इन गुरुद्वारा साहब में जाकर मन को शांति भी बहुत मिलती है। 8000 रोज़ स्ट्रीट गुरुद्वारा साहब के बारे हमें जो थोड़ी बहुत जानकारी मिली वह हम आपसे साझी करना चाहते हैं। यह गुरुद्वारा साहिब खालसा दीवान सोसाइटी द्वारा बनवाया गया है। यह सोसाइटी 22 जुलाई 1906 को होंद में आई थी और मार्च 13 1909 को इसकी रजिस्ट्रेशन करवाई गई थी। इस संस्था ने 1866 West Second Avenue Vancouver British Columbia Canada की जगह खरीद कर वहां गुरुद्वारा साहब स्थापित किया, जिसे 19 जनवरी 1908 को श्रद्धालुओं के लिए खोल दिया गया। संस्था ने नया और बड़ा गुरुद्वारा साहब स्थापित करने की सोची, जिसके चलते 8000 रोज स्ट्रीट पर पौने तीन एकड़ जमीन खरीद कर 30 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को गुरुद्वारा साहिब का नींव पत्थर रखा गया और 1970 तक इस गुरुद्वारा साहिब को चार लाख तैंतीस हजार डॉलर्स की लागत से हैबलर कंस्ट्रक्शन कंपनी ने तैयार कर दिया। इस गुरुद्वारा साहब की इमारत का design Erickson and Massey company द्वारा तैयार किया गया था। बेशक 30 नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को इस गुरुद्वारा साहब का उद्घाटन कर दिया गया था, लेकिन 1866 West Second Avenue Vancouver British Columbia Canada के गुरुद्वारा साहब से श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की सवारी इस गुरुद्वारा साहब में वैसाखी के दिन 25 अप्रैल 1970 को लाई गई। उस दिन के बाद इसी गुरुद्वारा साहब में संगतें जुड़ने लगी। यह थी इन गुरुद्वारा साहब के बारे कुछ जानकारी। ऐसी ही जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। जल्दी हम किसी नई वीडियो के साथ आपके रूबरू होंगे। तब तक के लिए हमें दें इजाज़त। शुक्रिया।